गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to COMETE Learning. हमारे हमने अभी तक के काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ चुकी थी, जिसमें कि हमने कल के क्लास में बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि हम अब हम वर्टिब्राटा स्टार्ट कर चुके थे, तो उसी वर्टिब्राटा में अब हम पढ़ेंगे Tetrapoda. आपको याद है, सारी चीज़ें हम रिकॉल कर लेते हैं स्टार्टिंग से। हमने फाइलम कॉर्डेट स्टार्ट किया था, ओके, then उसमें हमने वर्टिब्राटा स्टार्ट किया था। वर्टिब्राटा जो है दो इसमें था, अग्नाथा और ग्नाथा। अग्नाथा की क्लास एक थी, वो कौन सी थी? साइक्लोस्टोमेटा। और जो ग्नाथोस्टोमेटा उसके अंदर दो सुपर क्लास थी, कौन कौन सी? पाइसेस और Tetrapoda. ओके, इतना क्लियर है। तो पाइसेस के अंदर दो हमने क्लास देखी थी, कौन कौन सी? कॉन्ड्रिचथाइस एंड ऑस्ट्रिचथाइस। तो हमारा ग्नाथो अ, हमारा पाइसेस खत्म हो चुका था। अब हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट Tetrapoda के तरफ। किसके तरफ? Tetrapoda. सो हमारा डिवीजन कौन सा? Gnathostomata and the super class Tetrapoda. क्या किसी को पता है Tetrapoda क्या होता है? आपको आ, नाम सिमिलर लग रहा है, किससे सिमिलर लग रहा है ये नाम? यस, किसी को पता है? सो, हमने ऑर्थोपोडा पढ़ा था। ऑर्थोपोडा यानी कि अपेंडेजेस। पोडा हमने क्या बोला था? अपेंडेजेस। और यहाँ पर Tetrapoda बोला है, यहाँ पर क्या बोला है? Tetrapoda. सो टेट्रा मींस क्या होगा? फोर। टेट्रा मींस फोर और पोडा मींस अपेंडेजेस, अपेंडेजेस। सो यहाँ पर फोर अपेंडेजेस क्या होंगे? ज्वाइंट होंगे। जैसे कि हम इसमें इन्वॉल्व हम भी है, क्योंकि इसके अंदर हम चार क्लास देखने वाले थे। हमने लास्ट क्लास में ही डिसाइड डिस्कस किया था कि हम इसके अंदर चार क्लास देखेंगे। कौन कौन सी चार क्लास देखेंगे? Amphibia, reptiles, Aves and mammals. और आपको पता है ह्यूमंस मैमल्स में इन्वॉल्व होते हैं। सो, हम बोल रहे हैं कि चार, हम किसके अंदर आ रहे हैं? Tetrapoda के अंदर, यानी कि चार अपेंडेजेस, जैसे कि दो हाथ दो पैर, ठीक है, अपर लिम्ब और लोअर लिम्ब। सो अब हम धीरे धीरे सारे चारों के चारों क्लास को पढ़ेंगे और उनको धीरे धीरे डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट क्लास क्या है? एम्फीबिया। एम्फीबिया क्या है? एम्फीबिया एक ऐसा क्लास है जिसके अंदर जो एनिमल्स आते हैं वो पानी में भी रह सकते हैं, पानी में भी रह सकते हैं और जमीन पे भी रह सकते हैं। So amphibians can live in aquatic as well as terrestrial habitat, यानी कि वो जमीन में भी रह सकते हैं और पानी में भी रह सकते हैं। इतना क्लियर हुआ। Then क्या बोले कि most of them have two pair of limb, two pair of limb, one pair में दो यानी टू पेयर में चार, तो वही तो बोल रहे हैं हम फोर फोर अपेंडेजेस यानी कि टू पेयर ऑफ लिम्स, यानी कि दो अपर लिम्स दो lower limbs. Then body is divisible into head, ट्रंक। जो इसमें बॉडी होती है वो कैसे हेड और ट्रंक में डिवाइड होती है। जैसे कि इसका एग्जांपल हम फ्रॉग लेंगे, ठीक है। फ्रॉग में आपको नेक देखने को मिलता है कि नहीं, उसका हेड देखने को मिलता है और पीछे वाला जो पोर्शन बचा है उसको हम पूरा क्या बोलेंगे, ट्रंक बोलेंगे। तो क्या बोले हमने, जो बॉडी उसकी डिवाइड है सिर्फ हेड और ट्रंक में डिवाइड है, ठीक है। टेल may be present in some, यानी कि टेल कुछ, कुछ, कुछ कुछ में प्रेजेंट होगी और कुछ कुछ में नहीं होगी, सभी में प्रेजेंट नहीं होगी। सो कुछ ही ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होगी। Skin is moist without scale, ठीक है। स्किन कैसी होती है, मॉइस्ट होती है विदाउट स्केल। सबसे पहले जब हम ये देख रहे हैं एम्फीबिया, इसका एक एग्जांपल ध्यान में रखो आपकी फ्रॉग, ठीक है। फ्रॉग आपने सभी ने देखा है। सो फ्रॉग की स्किन कैसी होती है, उसके पास कोई कवरिंग प्रेजेंट होती है कि नहीं, इस पे स्किन प्रेजेंट होती है। देन वो कैसी होती है, मॉइस्ट होती है, उसमें कोई स्केल प्रेजेंट नहीं होता। सो, वही बोला है skin is moist without scale. Then eyes have eyelids, उनके आईज के पास आईलिड्स प्रेजेंट होते हैं कवर करने के लिए। देन द टिम्पैनम ईयर, ठीक है, टिम्पैनम ईयर यानी कि इंटरनल ईयर प्रेजेंट होता है उनको। जैसे ये हमारा बाहर ये जो पिन्ना है हमको दिख रहा है, वैसे हमको उनमें देखने को नहीं मिलेगा, उनका इंटरनल ईयर प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं टिम्पैनम ईयर, ठीक है। Then alimentary canal, urinary and reproductive tract. देखो क्या बोला है, एलिमेंट्री कैनाल और यूरिनरी ट्रैक और जो रिप्रोडक्टिव ट्रैक है ये क्या है, एक जगह पे ओपन होता है, कॉमन चेंबर कॉल्ड क्लोका, उसको क्या बोलेंगे, क्लोका, जो कि आउटसाइड ओपनिंग होता है। सो क्लोका एक ओपनिंग है, एक्सटर्नल ओपनिंग, जहां पर तीन अलग अलग चीजों की ओपनिंग हो रही है, मतलब एक ही ओपनिंग में तीन जॉइंट है। क्या क्या, एलिमेंट्री कैनाल भी, यूरिनरी, यूरिनरी ट्रैक का भी ओपनिंग और रिप्रोडक्टिव ट्रैक का भी। सो कॉमन चेंबर कॉल्ड, उसको क्या बोलेंगे हम, cloaca, which opens to the exterior, जो कि बाहर की तरफ ओपन होता है, ठीक है। देन रेस्पिरेशन कैसे करते हैं, ये गिल्स से करते हैं, लंग्स से करते हैं और स्किन से करते हैं। स्किन से भी करते हैं, लंग्स से भी करते हैं और गिल्स से भी करते हैं। सो गिल्स से किसके, कब, जब वो पानी में रहेंगे, लंग्स से जब वो जमीन पर रहेंगे और जमीन पर रहेंगे तभी स्किन से भी करेंगे। और इनका जो हार्ट होता है कैसा होता है, थ्री चेम्बर्ड हार्ट, जिसमें टू ऑरिकल्स और वन वेंट्रिकल होगा। हार्ट कैसा है, थ्री चेम्बर हार्ट है, ठीक है। अब इनका जो आरबीसी, आरबीसी कैसा होता है, बाय कॉन्वेक्स, ठीक है। आरबीसी कैसा होता है, बाय कॉन्वेक्स। ह्यूमंस का कैसा होता है, कमेंट बॉक्स में बताओ मुझे, ठीक है। सो इनका आरबीसी कैसा होता है, Biconvex, oval and nucleated, यानी कि न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। Then cold blooded animal, cold blooded animal को हमने क्या बोला था, पोइकिलोथर्म एनिमल बोला था। सो कोल्ड ब्लडेड एनिमल जो अपना टेम्परेचर मेंटेन नहीं रखते, उनका जो टेम्परेचर है एनवायरनमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। देन किडनी कैसी है इनकी? मेसोनेफ्रिक और excretion is ureotelic. Ureotelic means urea excrete करते हैं। क्या एक्सक्रीट करते हैं? यूरिया एक्सक्रीट करते हैं। दैट्स वाई इनको क्या बोला है? यूरियोटेलिक। देन सेक्सेस सेपरेट होता है, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, oviparous and development is mostly indirect. ये सारी चीजें तो आपके लिए अब चुटकी बजाने के बराबर हो गई है, क्योंकि सारी चीजें आपको पता ही है। सारी चीजें क्या होती है? लार्वा इज टेडपोल, जो उसका लार्वा होता है वो टेडपोल के रूप में प्रेजेंट होता है और मेटामॉर्फोसिस से वो क्या बन जाता है? एडल्ट बन जाता है। कौन? जैसे कि हम फ्रॉग की बात कर रहे हैं, ये तो सभी ने देखा है, इसकी स्किन सॉफ्ट होती है, ठीक है, अगर इसके ऊपर पैर रखोगे तो चपाक से चिपक जाएगा वो। देन इसका एग्जाम्पल क्या है? ब्यूफो, जिसको बोलते हैं हम टोड, राना यानी कि फ्रॉग, हाइला जिसको बोलेंगे ट्री फ्रॉग, सैलामेंडर, ये तो पता है आपको सैलामेंडर। देन द इचथायोफिस जिसको बोलते हैं हम लिम्बलेस एम्फीबियन, यानी कि वो ऐसा एम्फीबियन है जिसके पास लिम्स प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, इतना क्लियर हुआ। सो एम्फीबियन, एम्फीबियन के बाद हम क्या पढ़ेंगे? रेप्टाइल्स पढ़ेंगे। रेप्टाइल्स क्या होता है पता है? जो रेंगते हैं, ठीक है, जो क्रीपिंग और क्रॉलिंग एनिमल होते हैं, जैसे बहुत सारे एनिमल्स देखते हैं ना जो रेंगते हैं, ठीक है, जैसे कि स्नेक हो गया। सो, ऐसे एनिमल्स को हम किस में प्लेस करेंगे? रेप्टेलिया में, ठीक है। सो रेप्टेलिया क्या बोल रहे हैं कि class names refer to creeping और क्रॉलिंग मोड ऑफ लोकोमोशन। जो क्रीपिंग और क्रॉलिंग करके अपने आप को मूवमेंट देते हैं यानी कि लोकोमोशन करते हैं, उसको बोलेंगे हम रेप्टेलिया, ठीक है। मोस्टली टेरेस्ट्रियल एनिमल, ज्यादातर टेरेस्ट्रियल एनिमल होते हैं ये। बॉडी कैसी होती है? Covered by a dry and confined skin. इनकी स्किन कैसी होती है? कॉर्निफाइड स्किन और एपिडर्मल स्केल्स और स्क्यूट्स। देन स्केल्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे आपने बहुत सारे एनिमल्स के टोज में देखा होगा, वहां पर एक स्केल्स जैसे बहुत टफ स्किन और वहां पर स्केल्स जैसे स्ट्रक्चर दिखते हैं। Now the tympanum represent ear, यहां पर भी इनका ईयर कैसा होता है? टिम्पैनम। कोई पिन्ना प्रेजेंट होता है क्या? नहीं, यानी कि internal ear, external ear present नहीं होता। Then do not have external ear opening. Limbs when present are two pair, ठीक है, लिम्स जब प्रेजेंट होंगे तो कैसे होंगे? टू पेयर में प्रेजेंट होंगे। Heart is usually three chambered but four chambered in crocodile, हमेशा एक्सेप्शनल केस याद रखना, ठीक है। हमारे रेप्टिलिया में कितने पेयर मतलब कितने चेंबर प्रेजेंट होते हैं? Three chambered, but exceptional case कौन है? क्रोकोडाइल, जिसमें कितने चेंबर प्रेजेंट होते हैं? Four chamber. Okay, is that clear? समझ रहा है? देन चलो मूव करते हैं नेक्स्ट, रेस्पिरेशन बाय लंग्स। कैसे रेस्पिरेशन करता है? Lungs throughout the life, क्योंकि ये कहां पर रहता है? कहां पर रहता है? टेरेस्ट्रियल, जमीन पर रहता है, और जमीन पे रहने के लिए लंग्स की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि रेस्पिरेशन में वो एयर को इनहेल करेगा, ठीक है। Then snakes and lizard shed their scales as skin cast. आपने स्किन स्के, स्नेक को देखा होगा आपने, बोलते केचुली बोलते हैं, वो जो निकाल के शेड ऑफ करके रखता है, बाहर निकाल देता है, वो जो उसकी बाहर की स्किन रहती है वो उसको क्या कर देता है, शेड ऑफ निकाल देता है, ठीक है। देन द किडनी कैसी होती है इनकी, मेटानेफ्रिक किडनी होती है। देन जैकॉब्सन ऑर्गन, देखो क्या बोला है, Jacobson organ present in the roof of buccal cavity. Buccal cavity में इनके ऑल्फैक्टरी ऑर्गन प्रेजेंट होता है जिसके थ्रू वो स्मेल करते हैं, ठीक है, जिसको बोलते हैं Jacobson organ. Now sexes separate, fertilization कैसा होता है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। Oviparous and development is direct. Oviparous यानी कि क्या देंगे, अंडे देंगे, और डेवलपमेंट डायरेक्ट। इसके एग्जाम्पल काफी सारे एग्जाम्पल है। ये देखो, ये देखा है आपने किंग कोबरा, जिसको हम क्या बोलते हैं, नाजा, नाजा क्या बोलते हैं, नाजा। देन एग्जाम्पल क्या है इसका, चिलोन, चिलोन यानी कि टर्टल, टेस्ट्यूडो जिसको बोलेंगे हम टोर्टोइस, जिसको बोलेंगे हम टोर्टोइस, और chameleon tree lizard, tree lizard. Then the calotes is the garden lizard, crocodilus is the crocodile, alligator को एलिगेटर, देन द हेमीडेक्टिलस यानी कि वॉल लिजार्ड जो हमारे घरों में देखने को मिलती है। देन अब जो पॉइजनस स्नेक्स है कुछ, जैसे कि नाजा बोले तो कोबरा, और द बंगारस यानी कि क्रेट और वाइपर, वाइप्रा, ठीक है। इतना क्लियर है। मैं हमेशा से बोलता हूं कि एग्जाम्पल ध्यान में रखना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो दो चीजें हमने कंप्लीट कर दी, क्या क्या कंप्लीट कर दी, yes, amphibians and reptiles. Amphibians में क्या स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक कि वो जमीन में भी रहते हैं और पानी में भी, और रेप्टाइल्स क्रॉलिंग और क्रीपिंग एनिमल्स, ठीक है। तो मूव करें नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या देखेंगे हम, एव्स। एव्स यानी कि एयर, जहां पर हवे में उड़ते हैं। कौन हवे में उड़ेंगे, पक्षी आ जाएंगे इसमें सारे, क्या आ जाएंगे बेटा, पक्षी, ठीक है। सो एव्स, इसमें सारे क्या आ जाएंगे, बर्ड्स। सो ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ एव्स यानी कि birds are present features and they can fly, वो उड़ सकते हैं, ठीक है, वो क्या कर सकते हैं, उड़ सकते हैं। देन दे पजेस बीक, उनके पास क्या होती है, बीक होती है, चोच होती है उनके पास present. Then fore limbs are modified into wings, ठीक है, फोर लिम्स, अगर मैं ऐसा हूं तो ये जो मेरे ये फोर लिम्स है और पैर क्या है, हाइंड लिम्स, तो ये जो फोर लिम्स है ये विंग्स में मॉडिफाइड हो गए हैं, ठीक है। सो क्या हो जाएगा फिर, पंछी बनू उड़ता फिरू मस्त गगन में, ठीक है, wings. Now hind limbs generally, hind limbs generally have scales and are modified for walking. जो hind limbs है यानी कि जो हमारे पैर है उसमें जनरली हैव स्केल्स प्रेजेंट होती है और मॉडिफाई हो जाते हैं किन चीजों के लिए, जिसके थ्रू वो क्या कर सकते हैं, वॉकिंग कर सकते हैं, स्विमिंग कर सकते हैं, क्लास्पिंग द ट्री ब्रांचेस और ट्री की ब्रांचेस को पकड़ सकते हैं, ठीक है, किससे, हाइंड लिम्ब से। Then the skin is dry, उनकी स्किन ड्राई होती है, कोई भी ग्लैंड प्रेजेंट नहीं होता, without gland except the oil gland, सिर्फ ऑयल ग्लैंड प्रेजेंट होता है, यूरोपाइगियल और preen gland at the base of the tail of, uh, tail of ostrich and parrot lack oil gland, ठीक है, टेल में प्रेजेंट होता है और ऑस्ट्रिच और पैरोट में वो ऑयल ग्लैंड प्रेजेंट नहीं होता। देन क्या बोला है, एंडोस्केलेटन इज फुल्ली ऑसिफाइड, यानी कि बोनी, जो इसका एंडोस्केलेटन होगा कैसा होगा, बोनी होगा, ठीक है। बोन वाला एंडोस्केलेटन कहां से शुरू हो गया था, ऑस्ट्रिच थाइस फिश से, ठीक है। Chondrichthyes cartilaginous, osteichthyes is bone, okay. So endoskeleton इसका किससे है, बोनी है। And the long bones are hollow with air cavity, यानी कि न्यूमैटिक, ठीक है। इसमें जो बोन्स होती है वो हॉलो होती है टू रिड्यूस द वेट। देखो क्या होता है, जो पक्षी है, जो बर्ड है, उनको जमीन में आना है कि नहीं, उनको हवे में उड़ना है, यानी कि हवे में उड़ना है तो वो कम से कम वजन लेके चले, तो उसके लिए जो उनकी बोन्स है मॉडिफाइड, यानी कि कैसी होती है, अंदर से खोखली होती है, जिसके वजह से उनका वेट कम हो जाए और वो इजीली, यानी कि वेट कम हो जाएगा तो उतने ही अच्छे से वो फ्लाई कर पाएंगे, ठीक है। इतना क्लियर है तो आगे चलते हैं हम। आगे क्या बोला है, इनके पास एडिशनल डाइजेस्टिव ट्रैक प्रेजेंट होते हैं जिसको क्रॉप एंड गिजार्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, क्रॉप एंड गिजार्ड। बेटा ये कॉकरोचेस में भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। क्या बोला है, crop and gizzard. Heart is completely four chamber. Heart कैसा है, फोर चेंबर हार्ट है इनका। Then the warm blooded animal, अब कहां पर आ गए, वार्म ब्लडेड एनिमल, यानी कि एनवायरनमेंट के ऊपर डिपेंड होगा कि इनका इंटरनल टेम्परेचर नहीं। ये कैसे होम्योथर्म है, कैसे होम्योथर्म, यानी कि अपना बॉडी टेम्परेचर ये मेंटेन करके रख सकते हैं, ठीक है। देन द रेस्पिरेशन लंग्स से होगा, बहुत अच्छे से होता है इनमें लंग्स से, इनके पास एयर सेक प्रेजेंट होता है connected to the lungs, supplement respiration. Voice is produced by the special organ जिसको बोलते हैं साइरिंग्स, ठीक है। एक स्पेशल ऑर्गन्स के थ्रू ये क्या करते हैं, वॉइस प्रोड्यूस करते हैं जिसको बोलते हैं हम syrinx. Then the sexes are separate, sexes separate होते हैं, सेक्स सेपरेट होते हैं, और द फर्टिलाइजेशन कैसा होता है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। देन द ओनली वन, यानी कि सिर्फ left ovary are present, absence of urinary bladder, सिर्फ लेफ्ट ओवरी प्रेजेंट होती है, एक ही ओवरी इनके पास प्रेजेंट होती है। फिर से मैं बोल सकता हूं टू रिड्यूस द वेट, इन्होंने सिर्फ अपने पास एक ही ओवरी रखी और यूरिनरी ब्लैडर भी एब्सेंट होता है। Oviparous and development is direct. कैसे है ये ओवीपेरस, देखा है आपने, पक्षी क्या करते हैं, घोंसला बनाते हैं और वहां पर क्या देते हैं, अंडे देते हैं, यानी कि ओवीपेरस। और डेवलपमेंट कैसा होता है, डायरेक्ट होता है, यानी कि अंडे में से, अंडे में से लार्वा निकलता है क्या, नहीं, क्या निकलता है? सीधे बच्चा निकलता है, ठीक है, इतना क्लियर है। सो, अब इसके एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल क्या क्या है इसमें। इसने बोला है कॉर्वस यानी कि क्रो, बोले तो क्या होता है क्रो। देन द कोलुम्बा बोले तो पिजन, पुराने जमाने में इसका बहुत यूज करते थे, अपने पिक्चर भी देखी होगी। किसके लिए? यस, लेटर इधर से उधर पहुंचाने के लिए। देन द सिटैकुला जिसको पैरोट बोलते हैं हम। Then the struthio is ostrich and the pavo is the peacock and the Ctenodytes is the penguin and the Neophron is the vulture. ठीक है, इतना क्लियर है यहां तक के सभी को समझा। तो अब हमारे Tetrapoda के अंदर तीन क्लासेस कंप्लीट हो गए। कौन कौन से, कौन कौन से तीन क्लासेस कंप्लीट हो गए? Yes, amphibian, then the reptiles, और जो अभी हमने देखा वो था एव्स। क्या था? एव्स। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्लास की तरफ। कौन सा है वो? मोस्ट इंटरेस्टिंग, बिकॉज हम उसके अंदर आते हैं, हम उसमें इन्वॉल्व है। कौन? मैमल्स। मैमल्स को मैमल्स क्यों बोला है? क्योंकि इनके पास मैमरी ग्लैंड प्रेजेंट होता है। मैमरी ग्लैंड यानी कि milk secreting, milk producing gland, जिससे वो अपने बच्चे का नरिशमेंट करते हैं। क्या करते हैं? नरिशमेंट करते हैं। दैट्स वाई इसको क्या बोला है? मैमेलिया। ठीक है। Now the found in the variety of habitats, अलग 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 वेराइटीज में देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब इंसानों को ही देख लो, कहाँ कौन सी जगह छोड़ा है उसने रहने के लिए। ठीक है। Now the polar ice caps, desert, mountains, forest, grassland and the dark caves, हर जगह पर ये अवेलेबल है, अलग अलग हैबिटेट में रहते हैं। Now the some of them have adapted to fly and live in water. कुछ कुछ ने अपने आप को अडेप्ट कर लिया है ये फ्लाई करने के लिए भी और वाटर में रहने के लिए भी। Then the presence of milk producing gland, देखो क्या बोला है, मैंने बताया था मिल्क प्रोड्यूसिंग ग्लैंड प्रेजेंट है, जिसके वजह से mammary gland by which young ones are nourished, यानी उससे अपने बच्चे को नरिशमेंट देते हैं वो लोग। ठीक है। Then the two pair of limbs adapted for walking, running, climbing सब करते हैं हम, बरोइंग, स्विमिंग ऑफ फ्लाइंग। ठीक है, हम फ्लाइंग नहीं करते, लेकिन कुछ वही मैमल्स में कुछ कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो फ्लाई भी करते हैं। ठीक है, देन आगे चलते हैं, इसमें बहुत सारे इसमें हमको एग्जाम्पल भी देखने हैं, बहुत सारी चीजें। ठीक है, ये मैमल्स के अंदर आता है, आता है कि नहीं आता है? देन द एक्सटर्नल ईयर और पिन्ना आर प्रेजेंट. हमारे पास एक्सटर्नल ईयर दिख रहा है, बाहर से कान दिख रहा है ये। देन इसमें भी ये ये दिख रहे हैं कान इनके। ठीक है, चूहे में भी कान देखने को मिलते हैं हमको। सो एक्सटर्नल ईयर जिसको हम क्या बोलते हैं? पिन्ना। क्या बोलते हैं? पिन्ना। नाउ देखो बहुत इंपॉर्टेंट, मेलस, इनकस और stapes are three ear ossicles in the middle ear. ठीक है, ये जो हमारे ईयर्स है ना, इसमें ये तीन बोन्स प्रेजेंट होती है। कौन कौन सी?
मेलस, इनकस और स्टेप्स। और उसमें भी याद रख तो जो सबसे स्मॉलेस्ट बोन है, व्हाट आई एम सेइंग, जो सबसे स्मॉलेस्ट बोन है वो है स्टेप्स। ये पूछा जा सकता है, इवन जनरल नॉलेज में भी इसका क्वेश्चन आता है। क्या बोलते हैं? स्मॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट बोन कौन सी? Stapes, stapes. Then the heart is four chambered and respiration is by lungs. चार चेंबर का हार्ट है हमारे पास, लंग्स से हम रेस्पिरेशन करते हैं। दे आर होमोथर्मस, यानी कि हम होम्योथर्म है, टेम्परेचर मेंटेन कर, करके रखते हैं। Then the sexes are separate and fertilization is internal. Viviparous with few exceptions and development is direct. ठीक है, अ, हम तो बेसिकली मैमल्स क्या होते हैं, विविपेरस होते हैं, यानी कि बच्चे देते हैं, लेकिन सिर्फ एक एक्सेप्शन है जो कि है प्लेटिपस। इसके बारे में आपने पढ़ा है, वो क्या है? वो ओवीपेरस है, वो अंडे देता है। ठीक है, सो एग्जाम्पल ओवीपेरस में कौन है? ऑर्निथोराइंचस विच इज प्लेटिपस, उसको क्या बोलेंगे? प्लेटिपस। देन द विविपेरस में मैक्रोपस यानी कि कंगारू। देन द टेरोपस में flying fox, camelus camel, macaca बोले तो monkey. Then the Rattus rat, Canis dog, Felis cat, Elephas is the elephant and the Equus horse. Then the Delphinus is common dolphin and the Balaenoptera blue whale and the Panthera tigris is the tiger और the Panthera leo is the lion. कितने सारे, बहुत सारे एग्जाम्पल है। ये सारे क्या है? सारे के सारे मैमल्स है, सारे के सारे मैमल्स है। ओके, तो अभी तक के हमने क्या-क्या सारी चीजें देखी? चार चीजें देखी हमने। अ, Tetrapoda स्टार्ट किया था, यानी कि फोर अपेंडेजेस जिनके पास होंगे, फोर लिम्स और हाइंड लिम्स, टू पेयर्स में प्रेजेंट होंगे। ठीक है, सो कौन कौन सी चार चीजें देखी हमने? देखा, हमने देखा एम्फीबिया, हमने देखा एम्फीबिया, हमने देखा रेप्टिलिया, हमने देखा एव्स और हमने देखा मैमल्स। तो यहां पर हमारा चैप्टर किंगडम एनिमिलिया खत्म हो गया। उसके बारे में हमने डीप में एक एक चीजें, सारी चीजें पढ़ चुके हैं। ठीक है, सो इन सारी चीजों को आप रिवाइज कर लेंगे और अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, इतना सब कुछ समझा, अगर किसी को कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। It's clear? Okay, thank you.